सो, मैं बात करने वाला हूँ Colocynthis के बारे में फ्रॉम Allen Keynotes. तो मैं एक एक लाइन बताऊंगा ताकि आपको Allen Keynotes पढ़ने में एकदम भी दिक्कत ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो Allen Keynotes लेके बैठिए। तो पहले तो बेसिक्स देख लेते हैं। प्रूवर कौन है इसका, हैनीमैन प्रूवर है। पार्ट्स का यूज़ किया गया जो कि फार्मेसी का क्वेश्चन है, तो पल्प यूज़ किया गया Colocynthis बनाने में। तो इसकी जो फैमिली है वो कुकुरबिटेसी है, कॉमन नेम स्क्वाटिंग ककम्बर है। अब स्टार्ट करते हैं इसके मेंटल जनरल्स के बारे में और सिम्टम्स देखते हैं। So affections from anger with indignation, ठीक है, colic, vomiting, diarrhoea and suppression of menses. यहाँ पे बोला जा रहा है कि एंगर के चलते या फिर कुछ ऐसा काम उसने किया जो कि ऑफेंसिव नहीं था लेकिन उसके ऊपर किसी ने ऐसा गुस्सा किया तो उसके कारण एक उसमें एंगर डेवलप हो रहा है। तो अफेक्शंस फ्रॉम एंगर मेनली, तो क्या उसको प्रोड्यूस कर रहा है, उसके कोलिक प्रोड्यूस कर रहा है, एब्डोमिनल पेन प्रोड्यूस कर रहा है, वोमिटिंग प्रोड्यूस कर दे रहा है, डायरिया प्रोड्यूस कर दे रहा है, लूज स्टूल्स प्रोड्यूस कर दे रहा है एंड मेंसेस को सप्रेस कर दे रहा है। अब बात करते हैं नेक्स्ट सिम्टम के बारे में। So extremely irritable, impatient, becomes angry और offended on being questions question. तो बहुत इरिटेबल होगा, चिड़चिड़ा होगा, इम्पेशेंट होगा, रेस्टलेस होगा, उसे uh, मतलब वो कुछ चीज़ को सह नहीं पाएगा, ठीक है। बिकम्स एंग्री और ऑफेंडेड बी क्वेश्चंस, हर चीज़ पे वो एंग्री हो जाएगा, उसे कोई क्वेश्चन करेगा तो ऑफेंड हो जाएगा, गुस्सा हो जाएगा, ठीक है। Irritable, throws things out of his hands, बहुत चिड़चिड़ा है जैसे मैंने बताया है, सब चीज़ वो हाथ से फेंक देगा, बक नहीं चाहिए ऐसा बोलेगा, ठीक है। हेड सिम्टम्स पे देखते हो तो वर्टिगो, तो उसको चक्कर आने लगता है। कब? When quickly turning head specially to the left, ठीक है, अचानक से अपना हेड को टर्न कर रहा है लेफ्ट तरफ तो उसको चक्कर आने लग रहा है, as if he would fall, ऐसा लग रहा है उसे जैसे मैं गिर जाऊंगा, ठीक है। वर्टिगो फ्रॉम स्टिमुलेंट्स, ऐसा चीज़ों से, ऐसा स्टिमुलेंट से जो कि स्टिमुलेट कर देता है, ठीक है, उसे आ, उससे उसको चक्कर आने लगता है फ्रॉम स्टिमुलेंट्स। अब आते हैं नेक्स्ट सिम्टम्स पे देखते हैं, that is gastrointestinal symptom symptom पे आते हैं। सो, बहुत इंपॉर्टेंट है agonising pain in abdomen causing patient to bend double. तो बहुत एक्सट्रीमली पेन होगा एब्डोमेन में, तो पेशेंट क्या करेगा, बेंड डबल हो जाएगा, मतलब स्टूपिंग करने लगेगा, यानी कि अपने सिर को जो है वो पेट की तरफ झुका लेगा, सटा लेगा और पेट दबा लेगा अपने आप में, तो उसे ही बोलते हैं बेंड डबल, ठीक है। With restlessness, twisting and turning to obtain relief, वो रेस्टलेस रहेगा, ट्विस्ट करते रहेगा, टर्न करते रहेगा ताकि उसको आराम मिले, ठीक है। और उसका हार्ट प्रेशर से क्या होगा, हार्ट प्रेशर अप्लाई करेगा अपने पेट पे तो उससे उसको एमुलेट होगा, मतलब अच्छा लगेगा, ठीक है, उसे बेटर फील होगा। और एग्रावेट कब कर जाएगा, बाय हीट, और उसमें मैगफॉस में ऐसा होता है, ठीक है।
पेन्स क्या होगा, are worse after eating और ड्रिंकिंग। ऑब्वियसली उसका जब पेट में दर्द है तो वो कुछ खाएगा पिएगा तो उसको और दर्द बढ़ेगा ही। Compel patient to bend double, ठीक है, वो मैंने बता दिया। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में बात करते हैं तो menses suppressed by charge and colic pains, ठीक है, अनप्लीजेंट चीज़ से उसे मेंसेस मेंसेस हो जाता है, फिर सप्रेस्ड हो जाता है। कैसे? चार्जिंग मतलब अनप्लीजेंट चीज़ हो जाता है उसके साथ, ठीक है, अपसेट वाला चीज़ हो जाता है, उसके कारण मेंसेस सप्रेस्ड हो रहा है। फिर कोलिक पेन्स भी हो जाता है, कोलिक पेन्स पेट में दर्द होता है, ठीक है। अब एक्सट्रीमिटीज़ के सिम्टम्स में देखते हैं साइटिका, ठीक है। तो साइटिका मैं सिंपल वर्ड्स में बता देता हूँ क्या होता है। साइटिका मोस्टली साइटिक नर्व के अफेक्शन से होता है, ठीक है। वो क्या होता है, हिप से लेके जो फुट तक होता है उसमें साइटिक नर्व मेनली काम करती है, तो उसमें जो अफेक्शन से इन्फ्लेमेशन जो भी हो उसे मेनली साइटिका बोलता है, ठीक है। इतना जानने की जरूरत है, ज़्यादा डिटेल में नहीं। तो sciatica crampy pain in hip, कैसा होगा साइटिका में? क्रैम्पी पेन मतलब ऐंठन होगा हिप में, ठीक है, मरोड़ होगा हिप में। As the screw in a vice, जो स्क्रू को हम लोग स्क्रू ड्राइवर से ऐसे चलाते हैं ना, कैसे ऐंठते हैं, उस तरीके का होगा, ठीक है। लाइज अपॉन अफेक्टेड साइड, तो वो जब अपने अफेक्टेड साइड पे जिस तरह जिस तरफ पे उसको पेन है, जिस तरफ पे उसको डिजीज़ है, उस तरफ अगर वो लाई करता है तो उसको साइटिका हो जाता है। Now shooting pain like lightning shocks, shooting यानी ठाए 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 जो पेन, मतलब क्या हो रहा है, गोली जो है एक जगह से दूसरा जगह जा रहा है। Lightning pain, lightning shocks, lightning भी कैसा होता है, एक जगह लाइटनिंग हुआ दूसरा जगह चला गया, उसी यही बोला जा रहा है। ऐसा पेन जो एक एक जगह से दूसरे जगह तक एकदम बहुत स्पीडली ट्रांसफ़र हो रहा है, बहुत स्पीडली जा रहा है। तो कहाँ कहाँ पे ऐसा हो रहा है, shooting pain like lightning shock down the whole limb, पूरे लिम्ब में ऐसा हो रहा है। कैसे? पहले लेफ्ट हिप पे जा रहा है, फिर लेफ्ट थाई पे जा रहा है, फिर लेफ्ट नी पे जा रहा है, फिर पॉप्लिटल फोसा जो कि नी जॉइंट के पीछे में जो छेद रहता है, पॉप्लिटल फोसा जो रहता है वहाँ पे जा रहा है, ठीक है। तो ऐसा शूटिंग पेन हो रहा है, लाइटनिंग शॉक्स हो रहा है, तरातर तरातर जा रहा है, एकदम लगातार जा रहा है, ठीक है, वैसा पेन। सो एक्सट्रीमिटीज़ के बारे में बता दिया। अब बात करते हैं इसके मोडालिटीज़ के बारे में। तो एग्रावेशन कब होगा? जब उसे एंगर होगा, ठीक है, इंडिग्नेशन भी एंगर के पे ही आता है। सो, जब उसे इंडिग्नेशन होगा, एंगर होगा, मॉर्टिफिकेशन कॉज बाय ऑफेंस, ठीक है, अगर कुछ ऐसा ऑफेंस हो गया जो उसने नहीं किया है, उसके बदले भी उसे कुछ बोला जा रहा है या फिर कुछ ऐसा किया जा रहा है, उसे एंग्री हो जा रहा है मेनली उस कारण पे, तो उसके कारण हो रहा है। और जो चीज़ हो रहा है, एग्रावेशन जो है, चीज़ एग्रावेट कर दे रहा है कोलिक को, मतलब एब्डोमिनल पेन को। एमोलिएट कैसे हो रहा है? फ्रॉम डबलिंग अप, मतलब स्टूपिंग करने से, हेड को बेंड डाउन कर लेने से और हार्ड प्रेशर लगा लेने से एमुलेट कर जा रहा है, ठीक है। सो, अब बात करते हैं इसके रिलेशन के बारे में। So complementary to merc in dysentery with tenesmus, ठीक है। तो मर्क में ये कॉम्प्लीमेंट, मर्क कॉम्प्लीमेंट्री को कब? डिसेंट्री में, मतलब बहुत ज़्यादा extensive diarrhoea, loose stools with mucus, जब म्यूकस निकलता है, ब्लड भी निकलता है, तो डिसेंट्री हो जाता है विथ ग्रेट टेसिनमनस, मतलब उसे लगेगा कि हम आ, मुझे स्टूल पास करना है, लेकिन एक्चुअली में उसके रेक्टम में स्टूल नहीं रहता है, तब भी उसे मन करता है पास करने का।
ठीक है, उस समय। नाउ यहाँ पे कंपेयर करने बोला गया है ग्नाफ को, जो कि intense pain along right sciatic nerve, तो हम लोग यहाँ पे पढ़े थे लेफ्ट साइटिक नर्व में, ठीक है, colocynth left left sciatic nerve मतलब लेफ्ट तरफ का साइटिका में काम कर रहा है mainly. So left sciatic nerve में था, लेकिन ग्नाफ जो है उसे कंपेयर करने बोल रहा गया, क्यों? क्योंकि intense pain along right sciatic nerve है, ठीक है। Darting cutting from right hip joint down to foot, ठीक है, कटिंग पेन, डार्टिंग पेन मतलब एकदम कैसा कट जैसा, मतलब बार बार कट रहा है या फिर भोंक रहा है, ऐसा पेन होगा, ठीक है, राइट हिप जॉइंट से फुट तक ग्नाफ में, और यहाँ पे कोलोसिंथ में जो था वो लेफ्ट तरफ था, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, एग्रावेट कैसे करेगा, लाइंग डाउन, मोशन और स्टेपिंग पे, कुछ किसी भी तरह का मोशन से एग्रावेट कर जा रहा है। और एमुलेट कैसे करेगा, सिटिंग से। अब जो लास्ट में लिखा गया compare with Staphysagria in ovarian और अदर डिजीजेस, ठीक है, अदर डिजीजेस या फिर ओवेरियन डिजीजेस में स्टेफाइसग्रिया को कंपेयर करने गया बोला गया है, क्यों? From bad effects of anger, reserved indignation और साइलेंट ग्रीफ। यहाँ पे भी जो इंडिग्नेशन और एंगर था मोस्टली यहाँ पे काम कर रहा था, और स्टेफाइसग्रिया में भी ओवेरियन एंड अदर डिजीज में हो रहा है। From bad effects of anger, reserve indignation and silent grief. Silently उसको कुछ खराब लग रहा है, ग्रीफ हो रहा है, एंगर हो रहा है, साइलेंट है, लेकिन उसे एंगर है, मेनली एंगर यहाँ पे है, तो यहाँ पे उसे कंपेयर करने बोला गया है। तो मोस्टली यही था जो कोलोसिंथ के बारे में। So hope you like the video, आप लोग समझ गए होंगे, मैं बहुत अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश किया हूँ। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then subscribe to YouTube channel for more interesting video like this. Thank you for watching.